नमस्कार, मेरा नाम है Digvijay Chauhan और कल सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी के साथ वायरल हुआ। इस वीडियो को लेकर के पूरे उत्तराखंड में चर्चाएं चलती रही। चर्चाएं इसलिए कि इस वीडियो में जो बातें कही गई थी वो बेहद आपत्तिजनक थी। पहले वीडियो के बारे में आपको जानकारी देते हैं, उसके बाद इस वीडियो और इससे रिलेटेड जो लोग हैं उनके दोनों पहलुओं के बारे में हम थोड़ी सी बातचीत इस वीडियो में करेंगे। और आज बात ये भी करेंगे कि क्यों Trolling और सोशल मीडिया पर जो मीम्स बनते हैं वो किस हद तक होने चाहिए, उनकी क्या कोई लिमिट होनी चाहिए, या फिर आप सोशल मीडिया पर किसी के बारे में कुछ कहते हैं तो आपको सोच समझ करके कितना बोलना चाहिए। हम बात कर रहे हैं अनीषा रांगड़ और केसर सिंह पंवार, जो दोनों ही सिंगर उत्तराखंड के हैं, बहुत ही अच्छे सिंगर हैं। इन दोनों के बीच में एक कंट्रोवर्सी चल रही है और उस कंट्रोवर्सी के बाद एक वीडियो सामने आता है जो कि अनीषा रांगड़ उत्तराखंड की युवा लोक गायिका हैं, उनकी माताजी का। उस वीडियो में वो अ, अनीषा रांगड़ को ट्रोल करने वालों के बारे में कुछ कहती हुई नजर आई। इसमें विशेष तौर पर उन्होंने जो शब्दों का इस्तेमाल किया वो बेहद आपत्तिजनक था। मैं पहले ही बता देता हूं कि इन इस तरह के शब्दों का किसी भी प्रकार से समर्थन नहीं किया जा सकता है जो उन्होंने कहा है। खासतौर पर उत्तराखंड के होटल इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों के बारे में उन्होंने बहुत सारी बातें कही हैं। जो लोग विदेश में होटल इंडस्ट्री में काम करते हैं, अ, इस वीडियो के दौरान उन्होंने उनके घर वालों के बारे में आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले तो आप थोड़ा सा सुन लीजिए उन्होंने आखिर कहा क्या था।
उत्तराखंड में बेटी जो छा तो सुरक्षित नहीं छ। हम जैसे शरीफ लोग हो तो हमारी बेटी तो बिल्कुल सुरक्षित नहीं। ब्याह पर्ची अनिशा सगाई हुई, कोई माने की धमकी देने लग्यो, कोई बोलो केसर पंवारन हम पैसा देने तब हम डालना, कोई वीडियो डालने लग्यो, कोई कुछ डालने लग्यो, बेफालतू का भौंकण लग्या, कुत्तों की तरह भौंकण लग्या, बेफालतू जन कुत्ता नहीं भौंकता, कुत्ता तो भौंक दे रहा और मस्त हाथी चल दे रहा। हम मेरे बच्चों हम क्या जीने का अधिकार नहीं क्या? अब मेरे अनिशा अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार नहीं क्या? तुम्हारी बेटी बारी तो मुजफ्फरनगर वालों ले जाना जो भगाई थे, चिंता ना करे तुम। जो ज्यादा सियाणा क्या बने, तुम्हारी बेटी बुआरी मुजफ्फरनगर वालों ले जाना भगाई थे आई।
दोनों जने धंधा करने इसके तुम्हारा
और सालों तुम्हारे अपनी जनियानी आपको बैठ दिए ना यहाँ, और जनियानी तुम्हारे चुप रहो ना यार, आपको बैठ दिए ना यहाँ, जनियानी तुम्हारी केस रखी तो तुम्हारी जनियानी पता क्या करने लगी, धंधा करने लगी ऋषिकेश में।
तुम्हारा और धंधा करने इसके तुम्हारा धंधा करने लगी।
आई तुम्हें तो पता ही नहीं सालों, तुम बर्तन विदेश में बर्तन ज्यादा विदेशी है मेरे अनिशा पर अटैक करने लगे तो तुम ना
तुम्हारे तुम बर्तन तुम्हारे धंधा करने लगी।
तुम तुम तक भांडा मठोना, तुम्हारी औकात ना भांडू मठोना की, और तुम्हारे जने धंधा करने ऋषिकेश में हमें सार पता, और सब के नाम डिटेल हमारी निकाली थाना पर रहता ना, हमन कुछ कुछ तो दिए लिए और कुछ की हमन फेर दिया। तो सालों ज्यादा ना भूखे, ज्यादा ना भूख्या, अच्छा ब्यो का दिन भी भूखण तुमन, अब रे बिटियन भूखी भूखी के मरदा तुम, तुम्हारे घर में कोई कत नहीं रही, सब मरी गए तुम्हारे डेरों का, कोई समझाउन वालों नहीं तुम्हारा।
जने धंधा करने लगी।
जो तुम एक लड़की के पिछाड़ी के क्या गुनाह करती, सगाई तो करती, क्या गुनाह करी है, ती जीणों का अधिकार नहीं क्या?
कत्या पैसा खाए सालो तुम केसर पंवार मन कत्या भेजते हैं। केसर पंवार साला दो कौड़ी का आदमी, वो दो कौड़ी का आदमी राक्षस जैसी शकल दिखेणी को न दर्शनी को साला चालीस साल को बयालीस साल को बुढ़ा।
उसकी औरत उसकी औरत चमेला में धंधा कर रही है।
केसर पंवार एक जने भी चमियाला में धंधा करने लगी।
इस वीडियो के सामने आने के बाद जब हो हल्ला हुआ, हंगामा हुआ, होटल इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग जो हैं, जो कि वाकई में गौरव है भाई उत्तराखंड का, एक तरीके से कहा जाए, क्योंकि देश विदेश में जाकर के वो नाम रोशन करते हैं। प्रधानमंत्री हो, देश का कोई भी सेलिब्रिटी हो, क्रिकेटर हो, वो दीवाने हैं हमारे शेफ़ों के और हमारे शेफ़ झंडा गाड़ते हैं देश विदेश में कई जगहों पर। और ये भी कहा गया कि बर्तन धुलने वाले, इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल भी किया गया, लेकिन काम चाहे कोई भी हो, हर काम हर काम जो है काम होता है। एक और चीज़ ये भी है कि सिर्फ यही नहीं, उत्तराखंड के जो होटल इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं उनका बहुत एहतराम भी है और कई रेस्टोरेंट के चेन के मालिक भी उत्तराखंड के बहुत सारे लोग बने हुए हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस वीडियो के बाद जो हंगामा हुआ, जो हल्ला हुआ, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था अनीषा रांगड़ की माताजी को। और उन्होंने इसके बाद एक माफ़ी का वीडियो भी डाला। उन्होंने माफ़ी मांगी उन लोगों से जिनकी भावनाएं आहत हुई हैं। बाद में उन्होंने कहा कि सबको उनके कहने का टारगेट ये नहीं था कि वो सबको कह रही हैं, बल्कि कुछ एक लोग हैं जो कि उन्हें परेशान कर रहे थे। बहरहाल जो परेशानी थी कही जा सकती थी, आ, लेकिन सबके लिए एक जैसे शब्दों का इस्तेमाल और इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करना जो है वो बेहद निंदनीय है। बहरहाल माफ़ी मांग ली, उसके बाद अनीषा रांगड़ का भी एक वीडियो आता है सामने, वो भी माफ़ी मांगती है। अब दरअसल यहाँ पर यह है कि आ, ये मामला क्या है, क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है, पहले मेरे समझ में कुछ आया नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, कुछ हमारे मित्र भी हैं, उन, उनके द्वारा जब मुझे ये वीडियो भेजा गया तो मेरे समझ में ये बातें आई नहीं कि आखिर मामला चल क्या रहा है। मैं इसको समझने की कोशिश की। जब अनीषा रांगड़ का वीडियो सामने आया, जब मैं मैंने बाकी के वीडियोज़ देखे, तो तब जाकर के ये बात समझ में आई। अब बात ये कि आखिर ये वीडियो अनीषा रांगड़ की माता जी ने क्यों डाला और क्यों उन्होंने ये सब कुछ कहा। दरअसल ये मामला शुरू होता है अनीषा रांगड़ की कुछ दिन पहले सगाई होती है, एंगेजमेंट उनकी होती है और उनकी एंगेजमेंट के लिए मैं भी उन्हें शुभकामनाएं देता हूँ। अनीषा रांगड़ की जब एंगेजमेंट होती है तो अगले ही दिन एक गाना आता है जो कि उत्तराखंड के ही गायक हैं केसर सिंह पंवार, और इन दोनों की जोड़ी जो है शुरुआत में इसने काफ़ी ज़्यादा धूम मचाई थी। अनीषा रांगड़ और केसर सिंह पंवार का एक गाना आपको याद होगा, तो बुढ़िया का लंबा जोंगा तो बुढ़िया को मैं आंदोनी, काफ़ी फिर फेमस वो गाना हुआ, हिट वो गाना हुआ। उसके बाद बहुत और भी गाने इन लोगों के सामने आए, लेकिन उनकी सगाई के एक दिन के बाद ही ये गाना आता है और गाने की वर्डिंग कुछ इस तरीके से है कि दूध मंग उसी माँ को जन्नत चलाई, मतलब दूध की मक्खी जैसे होती है उसके जैसे जो है मुझे निकाल दिया गया, इस तरीके से कुछ इसकी वर्डिंग थी। अब बहुत सारे लोगों ने इसको जोड़ दिया अनीषा रांगड़ की सगाई के साथ। और आपको पता ही है आजकल का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, मीम्स की बाढ़ आ जाती है, मीम्स के बहुत सारे पेज हैं, Trolling करने वालों की कोई लिमिट नहीं होती है। तो अब ये Trolling जो है शुरू हो चुकी है। इस गाने की क्लिपिंग और अनीषा रांगड़ की सगाई की क्लिपिंग को आपस में जोड़ दिया जाता है और एक तरीके से इस पर मीम बनने शुरू होते हैं। अब देखा देखी में सोशल मीडिया के इस दौर में एक मीम बनाए, दूसरा मीम बनाए, धीरे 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 ये बढ़ता गया और इतना ज़्यादा हो गया कि अब किसी की क्योंकि एंगेजमेंट और शादी इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं वो एक पर्सनल इशू होता है किसी भी व्यक्ति का। आपके घर में कोई हो या फिर हमारे घर में कोई हो, अगर किसी की सगाई हो रही है तो आप इस हद तक कैसे चले जा सकते हैं कि आप उस पर मीम बनाएं, उस पर उसे ट्रोल करें। भाई उसकी मर्ज़ी है, वो कहीं भी सगाई करे, किसी की भी शादी करे। और आप दूसरी तरफ ऐसे आदमी के गाने को उसके साथ जोड़ रहे हैं जो खुद ही कह रहा है कि उसका तो दूर दूर तक कोई टारगेट नहीं था कि ये गाना वो किसके लिए बना, बल्कि ये गाना तो मैं कहीं पर वीडियो देख रहा था, केसर सिंह पंवारी कह रहे थे कि ये गाना वो दस ग्यारह महीने पहले ही रिकॉर्ड कर चुके थे और क्योंकि शादियों का ये सीज़न होता है, टाइमिंग के हिसाब से इस सीज़न में ये गाना पड़ा और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने, खुद केसर सिंह पंवार ने बात कही है बाय the way, कि बहुत सारे लोगों ने इसको जोड़ दिया, इसकी क्लिपिंग काट दी, इसके मीम्स बना दिए और ट्रोल करने लगे, जो कि नहीं होना चाहिए था। तो यहीं पर ही वो बात आती है कि आखिर आज के सोशल मीडिया के दौर में हम और आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं सोशल मीडिया का, बहुत ज़्यादा मीम्स। चलिए ठीक है, किसी का क्रिटिसिज्म होता है या फिर किसी का प्रोफेशनल लाइफ है, उस पर आप मीम बना रहे हैं, उसका क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, भाई हमारा भी होता है, हम भी करते हैं, सरकारों का होता है, सभी का होता है, मीम सभी के बनते हैं। वो एक लाइटर नोट पर एक हंसी मजाक के लिए ठीक होता है, लेकिन पर्सनल लाइफ पर सगाई जैसे इशू पर आप उसका मीम बना रहे हैं। और आ, जैसा कि अब उनके घर वाले भी कह रहे थे, अब इस बात में सच्चाई कितनी है ये मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन बहरहाल जो उनका भी पक्ष सुनना चाहिए, उन, वो जो पक्ष अपना बता रहे हैं कि आ, उनको जो है बहुत सारे मैसेजेस भी आ रहे हैं और लोग उनको परेशान भी कर रहे हैं। अनीषा रांगड़ खुद कह रही थी कि उनकी बहन के लिए भी कह रहे थे कि इनको भी हम ट्रोल करेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें किस हद तक और कहाँ तक सही है, आप ये भी बताइएगा ज़रूर। तो इस तरीके की मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, जो शब्दों का इस्तेमाल अनीषा रांगड़ की माता जी ने किया, वो शब्दों का इस्तेमाल भी नहीं होना चाहिए। लेकिन एक पल के लिए अब अगर अगर हम ये भी देखें कि आ, अब वो अपने बच्चों को लेकर के चिंतित है, क्योंकि हमारा जो ख़ास तौर पर जो उत्तराखंडी और पहाड़ी समाज है, हम लोग, ये आप सीरियसली इस बात को लीजिएगा कि आपके घर में जो पेरेंट्स होंगे, बड़े बुजुर्ग होंगे, वो इस मीम कल्चर से और इस Trolling वाले कल्चर से इतने फेमिलियर नहीं हैं जितने कि आप और हम होंगे। हो सकता है जो युवा पीढ़ी है वो सोशल मीडिया पर facebook, ट्विटर, instagram का इस्तेमाल करती है तो उनको पता है मीम्स कैसे बनते हैं और Trolling किस तरीके से होती है। लेकिन जो पुराने लोग हैं, जो जो हमारे उत्तरा हमारे कल्चर के से जुड़े हुए लोग हैं, वो इतने फेमिलियर नहीं होते हैं इस Trolling से और सोशल मीडिया पर बनने वाले मीम्स से। अब जाहिर सी बात है, आप अंदाज़ा लगा लीजिए, अगर आपके घर में आपके माता पिता कोई बुजुर्ग हैं और उनके सामने पर आज आ, उनके सामने पर आ जाए आपके कुछ बने हुए मीम्स, तो उनको कैसे लगेगा? क्योंकि इन लोगों ने आ, वो चीज़ जो है वो कभी देखी नहीं है। एक जो आ, सीधापन होता है उत्तराखंड के लोगों में, वो एक वो एक अलग बात होती है, और एक जो मीम्स कम्युनिटी से हम जुड़ जाते हैं तो वो एक अलग बात होती है। तो जाहिर सी बात है उन्हें भी लगा कि भैया ये क्या हो गया, मेरी बेटी की सगाई हुई है और उसका मीम बन रहा है, उसको ट्रोल किया जा रहा है, इस तरीके की क्लिपिंग बनाई जा रही है। तो हो सकता है कि उसका एक इम्पैक्ट रहा हो जो उन्होंने बोला, लेकिन जो भी बोला गलत बोला, ये नहीं बोलना चाहिए था। बहरहाल अब मामला जो है आ, मेरे हिसाब से तो ख़त्म हो चुका है, उन्होंने माफ़ी मांगी, अनीषा रांगड़ ने भी माफ़ी मांगी। लेकिन इसके बावजूद भी मैं देख रहा था, क्योंकि मैं इस तरीके की वीडियोस कल से ढूंढ रहा था कि मामले को जानने के लिए, तो कमेंट में बहुत सारे लोग अभी भी कह रहे हैं कि अब तुम्हारी जिस दिन शादी होगी उस दिन अब सामने आएंगे, उस दिन बात की जाएगी। तो भैया मेरे हिसाब से तो ऐसा मत कीजिए और इस तरीके की कंट्रोवर्सी से दूर रहिए। किसी की पर्सनल लाइफ पर मीम बनाना जो है वो आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए कि एक लिमिट किसी भी चीज़ की होती है, या फिर ट्रोल करना एक लिमिट किसी भी चीज़ को होती है। और सोशल मीडिया का सही तरीके से आप इस्तेमाल कीजिए, कुछ अच्छी चीज़ कीजिए, मीम बनाइए कोई बात नहीं, लेकिन जहाँ पर आपको लगता है कि भाई हदें क्रॉस ना हो और किसी की पर्सनल लाइफ उससे इफ़ेक्ट ना हो, उस पर आप मत कीजिए। और दूसरी तरफ दूसरा पहलू ये कि जो अनीषा रांगड़ की माता जी ने कहा, तो आप कुछ भी सोशल मीडिया पर बोलते हैं, देखिए वो चीज़ जो आप बोल रहे हैं अपनी ज़ुबान से वो 100-200 साल तक रिकॉर्ड हो चुकी है, इसलिए जो भी बोलें सोच समझ कर बोलें और ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। होटल इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग उत्तराखंड का गौरव हैं, पहले भी थे, अभी भी हैं, आगे भी रहेंगे और बहुत बड़ा योगदान होता है किसी भी कंटेंट क्रिएटर हो या फिर अ, जो आर्थिकी हमारी चल रही है उसमें हो या फिर नाम रोशन करने वाली बात हो, तो हर जगह होटल इंडस्ट्री के लोग जो है वो काम कर रहे हैं। तो बहरहाल ये पूरा मामला था। अब आप क्या सोचते हैं इस मामले को लेकर, क्या कहते हैं इस मामले को लेकर, Trolling और मीम्स किस हद तक होने चाहिए, कि किसी क्या किसी की पर्सनल लाइफ तक भी होने चाहिए? और दूसरी बात ये कि जो उन्होंने बोला ये उसके लिए वो माफ़ी मांग ही चुके हैं। तो आपका क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी सब्सक्राइब कर दीजिए Digvijay Chauhan यूट्यूब चैनल को, facebook पर फॉलो भी कीजिए और उत्तराखंड में इलेक्शन जो है डिक्लेयर हो चुके हैं उस पर भी आगे धीरे धीरे आपके साथ बातचीत करते रहेंगे। नमस्कार।